जो मौन्सून सत्र आ रहा है जो बीस तारीक को शुरू होगा ग्यारा अगस्त तक चलेगा हलांकि कि सतर सिर्फ सत्रा दिन का होगा उस संदर में यह बैठक हुआ और हमेशा जब कभी पार्लेमेंट की सेशन आती है दब उसके पहले पार्लेमेंटरी स्टैडिक्री ग्रूप की बैठक होती है तो इसमें कोई नहीं बात नहीं है पर इस बार हमने कुछ बीज दिन पहले ही यह बैठक की क्योंकि कई ऐसे मुद्दे हैं जंदा की मुद्दे हैं जो देश के सामने हैं उस पर हमारी रणीती क्या होनी चाहिए और पार्लेमेंट में हम इसको किस तरीके से उठाएं उस पर चर्चा काफी लंबी चर्चा पहला मुद्दा मनिपूर का था और हाल में ही आप जानते हैं राहुल गांदी जी वहां दो दिन के लिए गए थे भारत जुड़ो यांत्रा का संदेशा ही लेकर गए थे सद्बागना भाइचारा अमन शांती पसंदेशा ले गए थे तो उस पर काफी चर्चा हुआ और कॉंग्रेस पार्टी के ओर से हम यह मांग करते हैं और करते रहेंगे कि मनिपूर के मुख्यमंत्री का इस्तिफा जल से जल ले लेना चाहिए कल जो ड्रामा घटा इंफाल में वह दर्शाता है कि बिजेबी के हाई कमार्ड प्रधानमंत्री ग्रवमंत्री स्तिती के काबू में नहीं है ग्रवमंत्री भी मनिपूर गए हैं तो उसका कोई सकारात्मत असर नहीं देखने को मिला है प्रधानमंत्री तो पिछले साथ से चुप हैं हैं कि अबार बार मांग कर रहे हैं कि व्लादमंत्री अपनी चुपी तोड़ने हैं और आजम दुवारा यह मांग करते हैं और इस पर काफी बाचीत हुई कि यू म؛ को अपनी चुपी तोड़नी चाहिए और फोरण मनिपूर के मुख्यमंत्री जिनके महजूद्गी में सितीक के बदने की कोई संभावना नहीं है उनका इस्तिवार ले लेना चाहिए पंदरा जून को हमने यूनिफॉर्म सिविल कोड जो लौ कमिशन ने एक नोटिस जारी की थी 14 जून को कि उन्होंने जलता से और विबिन संस्थाओं से अपने विचार मांगे थे पंदरा तारी को हमने एक स्टेटमेंट जारी किया था एक वक्त में जारी किया गया था और इस पर चर्चा हुई और पंदरा जून से आज तक कोई ऐसी नहीं सिती नहीं पैदा हुई है कि हम इस स्टेटमेंट को और आगे ले चले यानि कि जो हमने पंदरा जून को कहा थ था वो उसी पर हम अडिग हैं और जो लॉग कमिशन ने विचार अलग-अलग संस्थाओं से अपनी राए मांगी है उस पर जो हमने टिपन्नी की थी वो आपको आपके पास है मैंने खुद हिंडी में और अंग्रेजी में एक बयान दिया था और आज एक जुलाई है पिछले 16 दिनों में ऐसी कोई नहीं बात नहीं उठी है कोई मसोदा नहीं है कोई विघ्य नहीं है सिरु बयान बयाजी चल रहा है अगर बसौदा है अगर विघ्य रहे को में तो हम कुछ कह सकते हैं पर आज की हला स्थिती य GEORGE यह है रहेंगे अगले 15-20 दिनों में अलग-अलग पार्टियों के साथ भी मिठट होगी कॉंग्रेस अज्यक्ष ने पटना मीटिंग में क्या हुआ सभी सांसदों को अबगत कराया और अगली मीटिंग बिंगलोर में होगी क्योंकि कि शिमला में बहुत देज बारिश हो रही है डेट अभी तैय होने के बाकी है पर दूसरा विपक्ष का जो मीटिंग है कॉंग्रेस अध्यक्ष ने हमें अब गत कराया कि वो भेंदूर में आयोदित क्या जाएगा तो ऐसे मीटिंगे होती रहेंगे हम कॉंग्रेस पार्टी ह होने के नाते और विपक्ष कि और से भी हम कहना चाहते हैं कि हम कि सतर को चराना चाहते हैं कि सतर में हम उद्दा उठाना चाहते हैं कि बहुत सारे आर्थिक और राजनीतिक और सामाजिक मुद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् तो 20 तारिक से हम उम्मीद करते हैं कि सरकार हमें पूरा मौका देगी कॉंग्रेस पार्टी को अलग-अलग विपक्ष पार्टियों को अपने मुद्दे उठाने के लिए और जो एजंडा तैह होगा जो विध्यक पेश किया जाएगा जब वो विध्यक पेश किये जाएंगे तब उस पर हम विचार कर सकते हैं पर आज हमारे पास पूरी जानकारी नहीं है कि कौन-कौन से विद्यक आ रहे हैं जब वो आएंगे तब पार्टी उस पर विचार जरूर करेंगे पर हम चाहते हैं यह सतर चले मजबूती से चले रचमात्मक तरीके से चले और हमें पूरा मौका मिले इन मुद्दों को उठाने के लिए